Hi friends, today I am going to show how to make this type of design and cutting also with using ArtCAM 2008. आज मैं दिखाऊंगा कि कैसे इस तरह का प्लेट डिजाइन जो है इसको ArtCam में हम कैसे बना सकते हैं। तो इसको सिलेक्ट करके सबसे पहले हम ArtCam के ऊपर छोड़ देंगे। हमें ये जो प्लेट है ये 8 इंच डायमीटर में बनवाना है और इधर से इधर तक 13 एम एम रहेगा और 4 एम एम कार्विंग में हमें बनाना पड़ेगा। Here I will take size as 20 inches, then select OK. Okay. Now I shall draw 8 inch diameter circle. अभी मैं 8 इंच डायमीटर का एक सर्कल ड्रॉ करूंगा, ठीक है। तो ये ड्रॉ हो जाने के बाद हम इसका जो यूनिट है इसको मिलीमीटर में दोबारा कन्वर्ट कर लेंगे। After completing this drawing the line art as 8 inch diameter, I will convert the unit in millimeter. Okay, अभी इसको ये जगह पे रखेंगे, ठीक है। और मैंने क्या बोला था कि इधर से इधर तक 13 एम एम होगा, तो हम इधर ऑफसेट ले रहा हूं 13 एम एम का इन साइड में, ठीक है। फिर बॉर्डर एरिया के लिए मैं ये जो एरिया है इसके लिए लगभग 5 एम एम ले लेता हूं, तो ये वाला सिलेक्ट करके 5 एम एम कर देता हूं इन साइड ऑफसेट, ठीक है। तो इतना सा ऐसे जाके ये सर्कल बन जाएगा। और ये अगर 13 एम एम चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा दिखेगा, इसको सिलेक्ट करके इधर 13 एम एम दे दूंगा। First line offset I will take inside 6 mm.
Five mm, five mm first I will take, मतलब पहले जो बॉर्डर है उसको पाँच एम एम लिया था, फिर ये वाला तेरह एम एम लिया था। Now we shall draw one four M M height rectangle here. अभी इधर हम चार एम एम हाइट का इधर से इधर तक एक रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे। इसके बाद ये नीचे वाला लाइन को सिलेक्ट करके आर प्रेस करेंगे। After completing this drawing with 4 mm height and distance should be from this line to this line, then press R and delete the lower line. Now control press and duplicate. अभी हम कंट्रोल प्रेस करके डुप्लीकेट करके इस लाइन को एक डुप्लीकेट कॉपी बना लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, now press here I, okay, then press here down like this, then press I, press I, press S, then D. अभी इधर दोनों जगह पे आई प्रेस किया, आई प्रेस करने से पॉइंट ऐड हो गया। फिर इधर एस प्रेस करके उसको डिलीट कर दिया। अब ये बॉर्डर को थोड़ा ऐसे कर देंगे और ये वाला स्ट्रेट नहीं रखेंगे, थोड़ा सा हल्का ऐसे रखेंगे तो इसका फिनिशिंग बढ़िया होगा, अच्छा होगा, ठीक है। फिर ये वाला जगह को हमें ऐसे कर्व बनाना है। We shall draw like this, then press I here and press S and do like this. Okay, now select this point as like this. Okay, then press R here and press C here. इधर C प्रेस करेंगे और इसको डिलीट कर देंगे। Now we join these lines. Okay, this is <coughs> the cross selection for our design.
We take this in left side. तो इस तरह से हम क्रॉस सिलेक्शन बना लेंगे जो इसका बॉर्डर बनेगा। अभी model set size and resolution, resolution we will take full resolution, apply, yes, we will take full resolution for better output, quality output. Now first we have to select this one, then select this one, okay, and go to two rail sweep. Here A and B both are not in same direction. इधर A और B जो है देखिए दो-, दोनों का डायरेक्शन सेम नहीं है, तो इधर क्लिक करके दोनों का डायरेक्शन इक्वल कर लेंगे। फिर ये क्रॉस सिलेक्शन सिलेक्ट करके और इसको इधर सिलेक्ट करके ऐसे क्लिक कर देंगे, फिर हाईएस्ट सिलेक्ट करके कैलकुलेट, ये बन गया। फिर इसको क्लोज कर देंगे। After closing this select here and see this, okay. Now we will check the height of this position, 0.349, ये इधर दिख रहा है देखिए, तो इधर जो वैल्यू था इसको हमने दिया। अगर थोड़ा ज़्यादा हाइट देना चाहते हैं तो एक काम कीजिए, इसको आउटसाइड में दो एम एम ऑफसेट दे देंगे, ठीक है। फिर क्या करना है, राइट क्लिक करके ये वाला रख के पॉइंट थ्री फाइव जीरो कर देंगे, मार जाए। इसमें ये जगह ऐसा दिखेगा, देख रहे हैं इस तरह से। और हल्का हाइट देना चाहते हैं तो इसको जीरो करके एक एम एम से थोड़ा कम देता हूँ, पॉइंट सिक्स फाइव मर जाए, ये बेहतर लगेगा। Okay, so this is the process of making this type of plate. And after completing, suppose we want to make tool path. Suppose मैं इसका टूल पाथ अभी बनाना चाहता हूँ, तो ये आउटलाइन सिलेक्ट करेंगे और ये चार एम एम का है तो इसके लिए कुछ करने का जरूरत नहीं है, सीधा सीधा टूल पाथ में जाके आप थ्री डी toolpath use कर लीजिए सिक्स एम एम बॉल नोज से। सिलेक्टेड वेक्टर रखिए, shape Z thirty M M, now use six M M ball nose, step down point five, ऐसा रहेगा बाकी सब। Okay, select, go to setup. Suppose इसके लिए हम बाईस एम एम का मटेरियल लेंगे, ओके, नाउ तो सिलेक्टेड वेक्टर में ये toolpath बन जाएगा। We will make this toolpath with selected vector with 6 mm ball nose. Now go to simulation option and check the simulation result. ये देखिए, तो इससे बेहतर रिजल्ट वाला ये बन जाएगा। Okay, thank you friends, best of luck.